गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो उत्तर पाठशाला में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे 25 मई से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण current affairs को लेकर जो कि uttarakhand राज्य से रिलेटेड है। कल कुछ नेटवर्क इश्यूज़ की वजह से current अफेयर की वीडियो नहीं आ पाई, तो इस हफ्ते के सारे महत्वपूर्ण current affairs की एक टोटल क्विज की तरह एक वीडियो हम अपलोड करेंगे। नेक्स्ट संडे तक ये वीडियो आ जाएगी, तो आप उसमें इस हफ्ते के लगभग सभी जो इम्पोर्टेंट current affairs हैं, ना केवल uttarakhand के बल्कि इंडिया के भी जो महत्वपूर्ण हैं इंटरनेशनली नेशनली, वो सारे के सारे आपको उसमें मिल जाएंगे। तो फिलहाल देखते हैं आज के जो current affairs हैं उसमें है uttarakhand में कौन से ज़िले हैं ग्रीन जोन में, और modi aarti का जो इश्यू uttarakhand में उठा है उसकी सच या हकीकत क्या है, और almora की महिलाओं ने कैसे किया रोजगार उत्पादन। इसके अलावा दोस्तों हम आज की वीडियो में देखेंगे university exams को रिलेटेड जो न्यूज़ बाहर आ रही है उसके बारे में कि कैसे यूनिवर्सिटी अपने exams कराने वाली है, और इसके साथ ही बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो इसके अंदर मेंशन है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, uttarakhand कोविड नाइन्टीन अपडेट, छः दिन में तीन गुना बढ़े मरीज, पहले पैंतालीस दिन में दो गुना हो रहे थे। तो देखिए ये अभी जो है लगभग तीन सौ से ऊपर पहुंच गए हैं, तीन सौ सोलह या उन्नीस के करीब ये मरीज हो गए हैं। देखिए तीन सौ सत्रह मरीज uttarakhand में हो गए हैं। ये चौबीस मई तक की स्थिति मैंने आपको बताई। तो पंद्रह मई के बाद ये लगातार बढ़ी है। मैंने आपको जो वीडियो भेजी थी बीस मई तक के, मैंने इसमें पूरा डिस्कशन किया हुआ है और मैंने कहा था कि प्रवासियों के आने के बाद से ये आंकड़ा बढ़ना तय है, उसमें कोई ऐसी बड़ी दिक्कत नहीं है। दिक्कत ये है कि अगर उन प्रवासियों की वजह से किसी लोकल ऐसे आदमी जिसकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है उसमें अगर संक्रमण फैलता है तो कंडीशन बढ़ेगी। अब देखिए ये जो पूरी की पूरी खबर है ये ओवरऑल इसी से रिलेटेड है, uttarakhand में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ने के रिलेटेड। ये हमारे उतने काम की नहीं है जितनी यहाँ लिखी हुई है। देखिए uttarakhand में कोरोना संक्रमित मरीजों की पह, जो पहचान है वो बीते पंद्रह मार्च से शुरू हो गई थी, लेकिन देखिए पंद्रह मई यानी कि साठ ही दिनों में केवल और केवल बयासी थे। अब बयासी में से भी देखिए पचास तो ठीक हो गए थे। तो uttarakhand काफ़ी अच्छा चल रहा था, लगभग दस जिले हमारे ग्रीन जोन भी आ चुके थे। उसके बाद क्या हुआ, लगातार ये संख्या बढ़नी शुरू हुई और अट्ठारह से चौबीस मई के बीच में, यानी कि अट्ठारह से चौबीस मई के बीच में ही, मैंने आपको उन्नीस और बीस के टाइम पे भी बताया था संख्या बढ़ रही है, ये आंकड़ा तीन गुना बढ़ गया और अभी कितना तीन सौ सत्रह ये संख्या हो गई है। अब ये देखिए जो बत्तीस मरीज तो नैनीताल में आए हैं, अब कुल मिला के अगर नैनीताल में देखे जाएं तो एक सौ सत्रह मरीज नैनीताल में हो गए। dehradun में ग्यारह, चमोली में दस, उधम सिंह में आठ, almora में पाँच, टिहरी में तीन, बागेश्वर में दो। ये चौबीस की डिटेल है।
देखिए इस तरीके से क्या हुआ है, लगातार जो मामले बढ़ रहे हैं इसके बारे में ये न्यूज़ है। तो अब देखिए, अब जो डबलिंग रेट है, मैंने आपको उस वीडियो में भी बताया था, जो डबलिंग रेट है वो हो गया है 4.18, जो कि पहले था 45। यानी कि पहले जैसे आज 30 मरीज हैं तो उनको 60 ही होने में 45 दिन लग रहे थे, लेकिन अब देखिए 4.18 है, यानी कि आज अगर 300 मरीज हैं तो इनको डबल होने में केवल 4 या 4 से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा और ये 600 हो सकते हैं। तो डबलिंग रेट इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में सरकार है अभी। और फ़िलहाल ये देखिए, मैं आपको बताऊं कि उत्तराखंड में परसों तक यानी कि 24 तक भी हम कहें तो एक रुद्रप्रयाग था जो आपका ग्रीन जोन में था। अब कोई भी ज़िला ग्रीन जोन में नहीं है। सारे के सारे जो उत्तराखंड के ज़िले हैं वो सारे के सारे ऑरेंज जोन में आ चुके हैं। तो उत्तराखंड के सभी जो ज़िले हैं वो ऑरेंज जोन में आ चुके हैं। तो ऑरेंज जोन के अंदर जो जो बातें हैं वो आपको माननी पड़ेंगी, जैसे जनरल गैदरिंग है, ट्रांसपोर्ट, पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, प्राइवेट व्हीकल्स की परमिशन नहीं है, एक बाइक है, टू व्हीलर अगर है तो उसमें केवल एक आदमी होगा। इस तरीके की जो चीज़ें हैं ऑरेंज जोन की वो पूरे उत्तराखंड को फॉलो करनी पड़ेंगी। चलिए परसों की मैं आपको बता दूं, अगर 24 कल की करंट अफेयर की भी अगर मैं बात करता हूं तो कल एक न्यूज़ थी कि उत्तराखंड में पर्यटन दोबारा शुरू हो सकता है, तो अब लगभग उसके चांस ख़त्म हो चुके हैं। फिलहाल आगे देखते हैं। तो ये देखिए, उत्तराखंड प्रवासी मजदूरों की स्क्रीनिंग कर रहे पुलिसकर्मियों को नहीं मिल रहा पीपी किट। तो देखिए, उत्तराखंड में जो लोग आ रहे हैं उनका जो स्क्रीनिंग का काम है, चाहे वो थर्मल स्क्रीनिंग हो या कुछ भी हो, वो पुलिस वाले कर रहे हैं। तो देखिए, पुलिस वाले जो है वो डायरेक्ट टच में आ रहे हैं, सीधे संपर्क में आ रहे हैं कोरोना वॉरी कोरोना के जो प्रवासी आए हैं उनके। तो ऐसे में उनके पास पीपी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी देखिए, आपने करंट अफेयर में पढ़ा भी होगा कि सेकंड नंबर पे आ गया है भारत पीपीई उत्पादन में, पीपीई प्रोडक्शन में पहले नंबर पे है चाइना। पीपीई क्या होता है? पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। आपने देखा होगा डॉक्टर्स पूरी फुल बॉडी को अपना कवर करे रहते हैं, जिससे वो होता है पीपीई। तो ये देखिए, उत्तराखंड के बॉर्डर पर जो बाहर से प्रवासी आ रहे हैं उनकी स्क्रीनिंग कौन कर रहे हैं? सीधे पुलिसकर्मी। तो उनके पास पीपीई किट नहीं है, वो क्या कर रहे हैं? सिंपल मास्क, फेस गार्ड और दस्ताने पहनकर ही क्या कर रहे हैं, उनकी चेकिंग कर रहे हैं। अब देखिए, 1 से 1.5 लाख तक जो प्रवासी हैं वो वापस आ चुके हैं और लगभग 2,45,000 का जो है कि रजिस्ट्रेशन हुआ हुआ है। तो अब इतने वापस आने हैं और इनकी स्क्रीनिंग अपने आप में एक बड़ी चुनौती है और इसमें पुलिस वालों को सीधा उनके संपर्क में आना है, तो उनको पीपीई किट का जो प्रोवाइड है वो बहुत ज़रूरी हो जाता है ऐसे में। तो पीपीई आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, ये इस बार का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है जिसके बारे में ये पूछ सकता है। चलिए, अब देखिए, uttarakhand सरकार के मंत्री ने लॉन्च की modi aarti वीडियो। अब देखिए आप, उच्च शिक्षा मंत्री जो राज्य मंत्री हैं डॉक्टर धन सिंह रावत और मसूरी के विधायक हैं गणेश जोशी, तो इन्होंने क्या किया है, नरेंद्र मोदी जी की एक आरती जो है वो लॉन्च की है, उसको गा के भी सुनाया उन्होंने। और कांग्रेस ने क्या किया है, इस पर विरोध किया है इस बात का। तो ये हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना ये है कि इससे पहले एक जो योजना चली थी जिसके बाद ये बात बाहर आई है, वो है मोदी किचन योजना। तो आपको ध्यान रखना है, मोदी किचन योजना जो लॉन्च हुई थी बीजेपी के द्वारा, और उसके बाद कांग्रेस ने लॉन्च की थी सोनिया किचन योजना। तो ये दोनों योजनाएँ जब बंद हो गई उसके बाद का ये बवाल है। उसके बाद जब ये मोदी किचन योजना बंद होने के बाद ये आरती लॉन्च की, उसके बाद फिर कांग्रेस ने विरोध जताया है। तो ये देखिए, ये पूरी न्यूज़ है और इसके बारे में ये जो आरती है, मतलब पूरी जिसको कहा गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की आरती है, इसके बारे में यहाँ पे विरोध किया गया है कांग्रेस की महिला विंग द्वारा, तो एफआईआर भी कर दी गई है। तो ये इसकी एक ओवरऑल न्यूज़ है, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि ये जो न्यूज़ है ये मोदी किचन स्कीम से रिलेटेड है, और आपको याद रखना है मोदी किचन स्कीम। और दूसरी चीज़, ये जो आरती है ये लिखी है डॉक्टर रेणु जोशी ने। अब डॉक्टर रेणु जोशी ने इसको लिखा हुआ है, ये एक समर्थक है। 85 से uttarakhand में एक प्रतिष्ठित क्रिकेट टूर्नामेंट है, जी हाँ, जिसका नाम है गोल्ड कप। ये इस बार कोरोना की वजह से इस पर अभी तक कोई भी डिस्कशन नहीं हुई है। वैसे तो ये नॉर्मली मई तक हो जाता था, लेकिन इस बार कोरोना की वजह से इस पर भी इफेक्ट पड़ रहा है। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, uttarakhand का काफ़ी पुराना और प्रतिष्ठित क्रिकेट टूर्नामेंट है, 1985 से चल रहा है, नाम है गोल्ड कप। तो इसको कराता है कौन? Cricket association of uttarakhand, CAU। और आपको ध्यान रखना है, पिछले ही साल CAU को बीसीसीआई ने, बीसीसीआई ने मान्यता दे दी है। तो आपको ध्यान रखना है, CAU cricket association of uttarakhand को पिछले ही साल बीसीसीआई ने मान्यता दे दी है। और गोल्ड कप जो टूर्नामेंट है क्रिकेट का, ये 1985 से uttarakhand में चल रहा है। फिर देखिए, इस बार जो है वो बड़े स्तर पर होना था। देखिए, पिछले साल ही बीसीसीआई ने पूर्ण मान्यता दी है इसको, तो इस बार बड़ा होना था, लेकिन अब कोरोना की वजह से इसमें भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, अभी तक कुछ भी प्रोग्रामिंग तैयार नहीं हुई है। अब देखिए, अल्मोड़ा की बात करें तो अल्मोड़ा में herbal tea उत्पादन को बढ़ाया जा रहा है, और ये herbal tea उत्पादन कोई और नहीं, वहाँ के स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ कर रही हैं। और कैसे कर रही हैं, इसमें आपको गिलोय है, और उसके साथ में तुलसी है और ऐसी जो चीज़ें हैं उन चीज़ों को मिला करके हर्बल चाय बनाई जा रही है। और ये क्या करते हैं, दिन भर काम करने के बाद अपने ऑफिस में जाके दोपहर के बाद ये काम करते हैं। और इस चाय की मांग भी काफ़ी बढ़ रही है, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। गिलोय का एक और नाम मैं आपको बता दूं, अमृता होता है, और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो herbal tea का एक उत्पादन जो है वो ये महिलाएं कर रही हैं। फिर देखिए, हायर एजुकेशन यानी कि उच्च शिक्षा में पेपर्स को रिलेटेड, एग्ज़ाम्स को रिलेटेड तीन अलग अलग पैटर्न्स पे अभी काम चल रहा है। पहला तो है जैसे पुराने पैटर्न्स पे एग्ज़ाम होता था वैसे ही एग्ज़ाम कराया जाए। दूसरा, अगर केसेस बढ़ते हैं तो क्या किया जा सकता है कि केवल लास्ट ईयर के एग्ज़ाम होंगे और उससे पहले वालों को कुछ टाइम के लिए प्रमोट कर दिया जाएगा, बाद में उनके एग्ज़ाम होंगे। लास्ट अगर उससे भी ज़्यादा हो जाता है तो घर पे बैठे हुए ऑनलाइन एग्ज़ाम कराया जा सकता है। अब उसके साथ ही क्या है कि जो यूनिवर्सिटी है, श्रीदेव सुमन यूनिवर्सिटी, वो सोच रही है कि अगर केसेस बढ़ते हैं तो सीधे भी सबको प्रमोट किया जा सकता है। फिर देखिए, कोरोना के जो लक्षण हैं और उनके बारे में ये एक छोटी सी न्यूज़ है, हिंदुस्तान से मैंने ली हुई है। कोरोना के लक्षण आप देख लीजिए, खांसी, बुखार, थकान, साथ में सांस लेने में दिक्कत, इस टाइप की चीज़ें अगर दिखती हैं। आपको एहतियात क्या रखना है कि घर पर एक निश्चित दूरी बनानी है, हाथ आपको बार बार धोना है, मुंह पे हाथ को नहीं लगाना है, मुंह, नाक, आँख, चेहरे पर, चेहरे को ढक के रखना है, मास्क लगाना है आपको। कहीं से भी आप आते हैं, किसी ज़रूरी काम से अगर आप जाते हैं तो सैनिटाइज़र से फिर हाथ धो लीजिए आप, और मास्क, ग्लव्स, इनका सही तरीके से निस्तारण कीजिए जो होम क्वारंटाइन में है। घर में दूरी बनाए रखिए, बाहर मत घूमिए, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है।